चंद्रयान की ताकत देखकर पूरी दुनिया हैरान। जी हाँ दोस्तों, chandrayaan 3 पूरी दुनिया को तब असंभव में डाल दिया जब उसने chandrayaan-2 के बारे में पूरी जानकारी ISRO को दी। उसके बाद अमेरिका के स्पेस कंपनी नासा और चाइना chandrayaan 3 के नज़र गड़ाए बैठा है। ISRO ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि उसकी जितनी ताकत है दुनिया की किसी भी देश की स्पेस एजेंसी में नहीं है। chandrayaan 3 ने चाँद पर पहुँचने से पहले ही ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसे देखकर हर भारतीय का सीना चौड़ा हो गया। 14 जुलाई को chandrayaan 3 launch होने के बाद दिन पर दिन ऐसे रिकॉर्ड बना रहा है जिसे देखकर पूरा दुनिया में तहलका मचा हुआ है। पाकिस्तान, चीन और अमेरिका जैसे देश मिशन को असफल करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हमारे देश के वैज्ञानिकों ने इस बार chandrayaan 3 को इस तरह बनाया है कि अब की बार इसकी फेल करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका की स्पेस कंपनी नासा भी चोरी चुपके हमारा chandrayaan 3 पर नज़र रखे हुए है, क्योंकि नासा भी इस बात से अभी तक अनजान है कि चंद्रमा के साउथ पोल पर क्या है और क्या नहीं। 14 जुलाई को श्रीहरिकोटा से उड़ान होने वाले chandrayaan 3 करीब 17 दिनों बाद पृथ्वी की कक्षा से चंद्रमा के कक्षा में जा चुका है। जब इसकी पृथ्वी से चंद्रमा के तरफ शिफ्ट किया गया तब इसकी स्पीड करीबन 1 लाख किलोमीटर प्रति घंटा रखी गई थी। आपको बता दूँ कि chandrayaan 3 आज से करीबन 16 दिनों बाद 23 अगस्त को चंद्र चंद्रमा की सतह पर soft landing करेगा। और यह भी आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि अब की बार इस मिशन में कोई भी ऑर्बिटर नहीं है, क्योंकि जो ऑर्बिटर ISRO ने chandrayaan-2 के साथ भेजा था वह अभी भी सही सलामत काम कर रहा है और वह आगामी 10 वर्षों तक ऐसे ही काम करते रहेगा। chandrayaan 3 चंद्रमा के कक्षा में जाने के बाद यह ऑटोमेटिक पहले वाले ऑर्बिटर में कनेक्ट हो जाएगा। अभी भी हमारा चंद्रयान करीबन चंद्रमा से 20 लाख किलोमीटर दूर है, लेकिन हमारा चंद्रयान में लगे हुए हाई रिसोल्यूशन वाले कैमरों ने चाँद मामा की पहली तस्वीर भारतीय स्पेस एजेंसी ISRO को भेज दिया है। आपको बता दें कि इस चंद्रयान पर करीबन 19 से ज़्यादा कैमरा, 240 सेंसर और 4 पेलोड लगे हुए हैं, जो इसको सही रास्ते पर लेकर जाता है और किसी भी तरह के आने वाली खतरे का संकेत हमारे chandrayaan 3 को देता है। आपको बता दूँ कि 2019 में ISRO ने chandrayaan-2 को चाँद पर भेजा था, जिसे किसी तकनीकी खराबी के कारण soft landing नहीं हो पाई थी और ना ही उसका रोवर बाहर आ सका। लेकिन उसके चार साल बाद भेजे chandrayaan 3 ने उसकी फ़ोटो को ISRO के सर्वर पर भेजा है। तकरीबन दो लाख किलोमीटर से ली गई फ़ोटो में आप देख सकते हैं कि कैसे chandrayaan 2 का मलबा अभी भी चाँद पर रखा हुआ है, जिसमें देखा जा सकता है कि chandrayaan 2 अपनी पिन पॉइंट लोकेशन से करीबन 50 किलोमीटर आगे जाकर लैंड किया था, जिसकी वजह से ही क्रैश लैंडिंग हुई थी। क्रैश लैंडिंग होने के बाद chandrayaan 2 उल्टा हो गया था, जिसके कारण उसका गेट नहीं खुल सका। उसकी वजह से ही शायद हमारा रोवर बाहर नहीं आ सका। आपको बता दूँ कि चंद्रमा पर आज भी chandrayaan 2 का मलबा करीबन 100 मीटर की दूरी में फैला हुआ है, जिसको हमारे chandrayaan 3 के हायर रिजोल्यूशन कैमरों ने बहुत ही सटीक तरीकों से कैप्चर किया है, जैस किया है। जैसे जैसे chandrayaan 3 चंद्रमा के करीब जाएगा, वैसे वैसे ये और भी बढ़िया क्लैरिटी वाले फ़ोटो हमारे ISRO को भेजता रहेगा। इसमें लगे हुए सेंसर इसके लैंडिंग के समय तो हेल्प करेगा ही, साथ ही साथ वहाँ की मोटी मिट्टी, चंद्रमा पर पानी, भूकंप, पहाड़, गड्ढे और तापमान की भी जानकारी हमारे ISRO को देगा। आपको बता दें, इन सभी के आंकड़ों को देखकर ही हमारा ISRO आगे गगनयान लॉन्च कर, करेगा, जिसमें हमारे खुद के एस्ट्रोनॉट गगनयान में बैठकर चंद्रमा पर जाएँगे और पूरी दुनिया में अपना नाम रिकॉर्ड बनाएँगे। आपको बता दें कि भारत दूसरी बार चंद्रमा के सतह पर लैंडिंग का प्रयास कर रहा है, वह भी ऐसी जगह जहां पर अब तक किसी देश ने लैंडिंग की कोशिश तक नहीं की है और ना ही हिम्मत है किसी भी देश का। वैसे दुनिया में ग्यारह देश हैं जिन्होंने अपना moon mission भेजे हैं। यदि भारत का यह मिशन सफल होता है तो दक्षिणी ध्रुव के पास लैंडर उतारने वाला पहला देश बन जाएगा भारत। दुनिया की पहली स्पेस एजेंसी बन जाएगी ISRO. आपको बता दें कि आज के समय में ISRO दुनिया की सबसे तेज़ी से आगे बढ़ती हुई स्पेस एजें स्पेस कंपनी है। अगर हम हमारा ISRO चंद्रयान इसी तरह से आगे बढ़ते रहे तो वह समय दूर नहीं जब पूरी दुनिया में अमेरिकी कंपनी नासा से पहले हमारा देश के स्पेस कंपनी ISRO का नाम लिया जाएगा। आपको बता दूं कि हमारे chandrayaan 3 पर अमेरिका, रूस, चाइना, ब्रिटेन, फ्रांस जैसे बड़ी देशों की स्पेस कंपनियां नज़र गड़ाए बैठी है, क्योंकि हमारा चंद्रमा तीन चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के आसपास लैंड करेगा, जहां पर आज तक कोई भी देश अपनी यान को लैंड नहीं करा पाया है। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। Thank you.